नमस्कार दोस्तों एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूँ Fantasy Binning 11 यूट्यूब चैनल पर और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सबसे पहले यदि बात करें वरियर्स के बारे में तो तीन मुकाबले इन्होंने खेले हैं मातर एक ही मुकाबले में इने जीत मिली है और दो मुकाबलों में इने हार मिली है वहीं अगा Titans के बारे में दूस्तों बात करें तो चार मुकावले इनोंने के लिए है तीन मुकावلों में जीत मिली है और दूस्तों पिछला मुकावले में इन्हें हर मिली है यह निच्स तोर पर दोसो Titans का पड़ला आज के मुकावले में भारी रहने वाला है दोस्तो टाइटन्स आज के मुकाबले में फैवरेट टीम रहने वाली है यदि बात करें अपन ग्राउंड रिकोर्ट्स के बारे में दोस्तो दस मुकाबले इस पिछ पर अभी तक के ले गाए हैं और ये दसों के दस मुकाबले इसी टूनामेंट के रहे हैं द निश्चे तोर पर टोस्ट जीतने वाला कप्तान यहां पर पहले बैटिंग का फैसला लेने वाला है और दोस्तों यदि बात करें फर्ष्ट इनिंग के एबरेज स्कूर के बारे में तो 10 मुकाबलों में यह स्कूर 145 रन निकल कर आया है वहीं अगर बात करें पचले चार के बारे में तो यह स्कूर बढ़कर 179 का हो गया है दोस्तों अब काफी जएदा पर यहां से बनने वाले हैं तो बात करणे टाइटन्स के बारे माज़ी पहले बल्ले बाज़ी टाइटन्स की टीम करती है टो यह स्कूर 5 pole हो जाए वहीं अगर बारियर्स के बारें बात करें तो यह इसकोर 170 के आसपास रहने वाला है तो निश्य तोर पर दोस्तों हमारे लिए काफी इंपोटेंट रहने वाला है दोस्तों अब शुरूबात करने वाले हैं अपन बिकट कीपरिंग सेक्शन के साथ में और देखने व साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर आप जरूर आजाएगा क्योंकि आफ्टर टोस जो भी इंफोर्मेशन होती है वह हम टेलीग्राम चैनल पर आपके लिए प्रोवाइड कराते हैं यहीं पर हम ग्रांड लीग और हैड टूएड लीग की टीमें भी दोस्तों देते हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखेगा और वीडियो पसंद आती है तो लाइक करने में किसी परकार की कंजूसी ना करिएगा तो शुरूबात करने वाले हैं अपन बिकेट की बिरिंग सेक्शन के साथ में सबसे पैदा नाम आपको देखने वाला है ध दोस्तों यदि बात करें शमिट ठाकुर के बारे में लगबग हरवंदे ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है दोस्तों बैटिंग ओडर की यदि बात करें तो पहले मुकाबले में पांच पे नंबर पर बैटिंग करने आए दूसरे मुकाबले में पांच पे इसके अपने टीम में शामिल किया है पहले मुकाबले में यह ओपन करने आये तैं इसके बाद दोस्तों पांचवे, पांचवे और लाश्ट मुकाबले में चोथे नंबर पर उन्हों ने बेटिंग की है सिर्फ पिछले ही मुकाबले में इनके बल्ले से स्कور निकला है इसके पहले दोस्तों इनके बल्ले से कोई स्कूर नहीं निकला है यदि आप यहां से बिकेट कीपर एक लेकर सलते हैं दोस्तों तो ये काफ़ एदा फाइदे मन हमें में रहने वाला है क्योंकि आगे आने वाले पिलियरों को हम आराम से अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं अब बल्ले बाजियों की अब बात करें तो यहां पर अपने को दिखने वाले हैं एल पधियार दोस्तों लगातार अपने टीम के लिए सुरूबात के तीन मुकाबलों में ओपन किया लेकिन पिछले मुकाबले में पांच बे नंबर पर ये बैटिंग करने आए हैं पहले मुकाबले में 21 इसके बाद 15 इसके बाद 33 और लाश्ट मुकाबले में 11 रन इनके बल्ले से निकले हैं याई दोस्तों एवरेज रन निकाल रहे हैं सुरूबात तो इनको मिल रहा है लेकिन इने बड़ी पारियों में तबदील नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में देखा जा दोस्तों तो हेट टू एट टीम में आप इने लेकर चल सकते हैं क्योंकि आने वाले मैचों में दोस्तों इनकी एक बड़ी पारी अब आने वाली है वहीं अगर बात करें दोस्तों मंगो किया के बारे में तो 88 परसंट लोगों इन्हें अपने टीम में शामिल किया है तीन मुकाबले के लिए हैं तीनों मुकाबले में अपने टीम के लिए ओपन इन्होंने किया है पहले मुकाबले में 48 दूसरे में दोस्तों 9 रन और तीसरे मुकाबले में दोस्तों 19 रन इनके बल्ले से निकले हैं वहीं दोस्तों पिछ खास तोर पर अपनी टीम में इनहें शामिल करने वाले हैं वही अगर बात करने तसमें बैड़ाटे के बारे में तो दस ही परसेंट लोगों ने अपने टीम में शामिल किया है दूस्तों इसका सबसे बड़ा कारण इनका बैटिंग ओर रहा है क्योंकि पहले मुकाबले में 5 वे इसके बाद 6 वे फिर 7 वे और लाष्ट मुकाबले में 8 वे नंबर पर बेटिंग करने ये आए हैं पहले मुकाबले में 15 इसके बाद 23 इसके बाद 14 और इसके बाद 4 रनों की पारी इनों ने खेली है यानि दोस्तों स्कोरों को देखें तो लगबग स्कोर तो कर रहे हैं पर दोस्तों बैटिंग ओडर इनका काफी खराब है तो उस लिहाज से देखें तो हम इने अपने टीम से ड्रॉप करने वाले हैं अब दोस्तों बात करने वाले हैं अनल तिर्वेदी के बारे में लगबग हर बंदे ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है पहले मुकाबल में साथवे, दूसरे मुकाबल में आठवे, इसके बाद छटवे और इसके बाद साथवे नंबर पर बेटिंग कर रहे हैं यानि दोस्तों देखा जाए तो बेटिंग ओडर थोड़ा नीचे है, लेकिन दोस्तों स्कोर हर में कर रहे हैं इसका करन दोस्तों ये है कि ये हार हेटिंग के लिए बैटिंग करने आते हैं यानि दोस्तों जब आप जब दिखता है कि तीन से चार ओवर बचे हैं ताव इस टाइम इनको प्रमोट करती है और वहाँ पर दोस्तों ये हार हेटिंग के तोर पर बैटिंग करने आते हैं और score की बात करें तो लगबग 20-30 score ये आपको सबसे ज़्यादा करके दे पाएंगे यानि उससे ज़्यादा score ये करकर नहीं देने वाले इसके लाब bowling की बात करें दोस्तों तो पहले मुकाबले में bowling नहीं किये लेकिन दूसरे मुकाबले में इन्होंने एक ओवर फेकने के बाद एक बिकेट निकाला है तीसरे मुकाबले में चार ओवर फेके थे और तीन बिकेट निकालकर टीम के लिए दिये हैं और पिछले मुकाबले में एक ओवर फेका है पर कोई बिकेट इनको नहीं मिला है दोस्तों आप head to head टीम तो इनको try कर सकते हैं लेकिन grand league की बात करें तो वहाँ पर आप इने captain by captain जरूर ट्राय करें क्योंकि दोस्तों क्या है कि यदि over फेकते हैं और बिकट एक दो निकाल कर देते हैं और उसी match में दोस्ते दी score करकर देते हैं तो आपके लिए different pick का काम ये कर सकते हैं वहीं अगर ब अदकार सकते हैं वहीं अगर बात करेंगे दोस्तों एक हमारे बात करेंगे बात पार्टीदार के बारे तो लागतार अपने टीम के लिए number 4 कारिस्तान निके लिए fix कर किया हुआ है पहले मकाबले में अक दूसरे मकाबले में चार ओवर फेका एक बिगेट और तीसरे मुकाबले में दो ओवर फेकने के बाद कोई बिगेट इनको नहीं मिला है लेकिन दोस्तों पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहे हैं सबसे अच्छी बात इनका बैटिंग ओडर है जो कि चोते नमबर पर लगातार ये बैटिंग कर रहे लेकिन इसके बाद जब दो मुकाबले इनों ने खेले तो दोनों मुकाबले में टीम के लिए इनों ने ओपन किया है अलाकि पहले मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए थे दूसरे मुकाबले में दो रन बनाए हैं रन जादा नहीं है लेकिन दोस्तों बॉलिंग की बात और दोस्तो रहन अभी तक निकल नहीं और काफी कम लोगों ने अपने टीम में शामिल किया है जानी है और दोस्तों आज के मुकाबले में स्कूर करते हैं निश्यत पर दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो आपके लिए घरण लीग में ये डिफरेंट पिक का काम कर जाएंग जोस्तो ऐल्ट राउंटर सेक्षन पर आ गए हैं Pras就是 एक और ul जायर के अज सबसे पहले हम बात कर रहे है सुक्रित पांडे के बात करें तो यह एक ऐसा प Natal जो जो दोस्तो डोनों ही टीमों में सबसे जादा्र अरल बनाने है और दोनों ही टीमों में सब से यहादा बिक्ट लेने वाला बल्ले stripped है बीकिट लेने वाल दोस्तो dopo लेकित लेने वाल भी रहा बड़ी बड़ी पारियां तीन खेल चुके हैं चार मुकाबलों में 38, 10, 48 और 30 रंगी पारियां इनके बल्ले से निकली हैं और सबसे अच्छी बात दोस्तों बॉलिंग की यहां पर रही है पहले मुकाबले में 3, दूसरे मुकाबले में 3, तीसरे मुकाबले में 2 और केपन नहीं मिलने वाला कास तर पर हेट टू हेट टीमों चुके लिए हैं रही हैं अगर बात करेंगी दोस्तों परफिकें गलावारे में 2, परहिए पे बात करत करें रहे हैं इनके बल्लेबाजी में ज्यादा रिकॉर्ट्स नहीं है इसलिए आप हेड टू हेड टीम से अभी इनको ड्रॉप कर सकते हैं वहीं अगर बात करेंगे धरिया पांडे के बारे में तो पहले मुकाबले में नमबर तीन दूसरे में नमबर तीन और इसके बाद टीम के लिए ओपन करने ये आए है दोस्तों ये प्लियर ऐसा है जो बॉलिंग आपको करकर नहीं देने वाला है पहले मुकाबले में 29 इसके बाद 19 और पिछले मुकाबले में 5 रंगी पारी खेली है यही दोस्तों आपको यहां से बल्ले बाद या बोलर बढ़ाना है तो आप ऐसे में धिरिया पांडे को टीम से ड्रॉप कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे दोस्तों टॉप और पर ये बल्ले बादी करने आते हैं वहीं अगर बात करेंगे सन्जब इस वर कर्मा के बारे में तो पहले मुकाबले में नम्बर चार इसके बाद लगातार टीम के लिए ओपन कर रहे हैं हाला कि दोस्तों रॉन बल्ले से नहीं है लेकिन पचले ही मुकाबले में शांदार इतालीस रनों की पारी इनके बल्ले से लिए है और एक और अच्छी बात दोस्तों ये है कि ये बोलिंग करकर दे रहा है पहले मुकाबले में तीन ओवर फेक हैं दूसरे मुकाबले में चार तीसरे मुकाबले में चार और छोते मुकाबले में तीन ओवर फेक हैं और बिक्टो की बात करें दोस्तों बीच के दोनों मुकाबलों में एक एक बिकट इनको मिले हैं यानि दो बिकट अभी तक टीम के ल तो चैनल को सब्सक्राब जरूर करें और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूलें साथ ही साथ दोस्तों टेलीग्राम चैनल पर आप जरूर आ जाईएगा अब बात करने बाले हैं देव पार्टल के बारे में देव पार्टल ने चार मुकाबले के लिए हैं पहले और लास्ट मुकाबले में इनको बिकट मिले हैं बीच के दोनों मुकाबलों बिकट नहीं मिले हैं लेकर चार ओवर कम्पलीट करकर टीम के लिए दे रहा हैं पहले मगाबले में 4 over fake हैं एक भिक्ट इस के बाद दोस्तो कोई भिकट इनको नहीं मिला है लेकन पिछले ही मुकाबले में शांदार 4 over fakeने के बाद 3 विकट टीम के लिए निकाल कर इन्होंने दिये हैं यानि 3 मैचों में 4 भिकट यह अभी तक निकाल कर दे चुके हैं वहीं अगर बात करें लक्षिक तोक्सकिया के बारे में सुरुबात के तीन मुकाबले में दोस्तों तीन तीन ओवर फेके हैं और पहले मुकाबले को छोड़ दें तो बीच के दोनों मुकाबले में तीन तीन बिकट निकाले हैं और लाश्ट मकाबले में चार ओवर फ्लेक ने के बाद इनको कोई बिकिट नहीं मिला है हैड टू एड टीम में जरूर आप इने अपने टीम में शामिल करें वहीं अगर बात करें बिशाल शॉलंगी के बारे में दोस्तों सुरुबात के मुकाबलों में काफी शांदर और ने बॉलिंग की है लेफ टाम इस्पनार है निश्चेत तोर पर दोस्तों ये बिकिट निकाल कर देने वाले है हाला कि पिछले मुकाबले में इनको बिकिट नहीं मिला है लेकिन उसके पहले लगातार ये बिकट निकाल कर दे रहे हैं बले ही दोस्तों आप बल्ले बाजों को एक कम कर देना लेकिन इस बॉलर को अपने टीम में जरूर किलाना है वहीं अगर बात करें दोस्तों माना मेहता के बारे में लिहास से आप इने अपने टीम में जरूर शामिल कर सकते हैं क्योंकि ये पलियर ऐसा है साथवे नंबर पर बल्ले बाजी भी करता है एक बार इनके बल्ले से 20 रन की पारी इसी टूनामेंट में भी निकली है पहले मकाबले में चार ओवर फेके दो बेकेट दूसरे मकाबले में चार ओवर फेके एक बेकेट और तीसरे मकाबले में दोस्तों चार ओवर फेके हैं पर कोई बेकेटन को नहीं मिला है दोस्तों अब ध्यान रखिएगा टीम हमें कैसे तयार करनी है तोस का दोस्तों बिसे इस ध्यान रखना है जो भी टीम टोस जीते उसके बल्लेबाजों को हमें अपने टीम में शामिल करना है यानि जो भी टीम टोस जीत रही है उसके ज़्यादा ज़्यादा बल्लेबाजों को हमें अपने टीम में शामिल करना है इसी परकार से आपको टी लेकर आते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई जैहिन दोस्तों